जो क्षेत्र गंगा जमुनी दोएब में बसा हो, झील तालाब व नालों से घिरा हो, उसे ईश्वर का वरदान होना चाहिए। यही कारण है कि मुहम्मद बंगश खान ने सबसे पहले अपनी जनता के रोजगार के लिए कार्य शुरू किया। नवाब की सोच थी ऐसे रोजगार उत्पन्न करना जिसमें अधिक से अधिक औरतें, बच्चे, बुजुर्ग सभी को दो समय का भोजन मिल सके। आज हम उन्हीं में से कुछ का जिक्र करेंगे। फेरी स्टीमर रिवर बोट। वैसे तो प्राचीन काल में समुद्र के रास्ते व्यापार होता था। बोट द्वारा आवागमन व माल ढुलाई के लिए नदी पार कराना हमारी पुरानी परंपरा रही है। शमशाबाद, फर्रुखाबाद, कानपुर, इलाहाबाद व बनारस होते हुए कलकत्ता तक गंगा के बहाव की दिशा में बोट व्यापार होता था। काली नदी से आवागमन तो नहीं, लेकिन बोट द्वारा माल पार कराने की प्रथा थी। सीजन में बोट द्वारा एक बार में 25 टन माल ढोया जाता था। मोहम्मद खान बंगश ने 1845 में अपने फोर्ट आर्किटेक्ट शेरदिल खां को हुसैनपुर में गंगा पार आवागमन व माल गुजारी वसूली का अधिकार दिया। भारत में पहली बार फेरी बोट का इस्तेमाल गंगा क्रॉस करने हेतु किया गया। बाद में मोहम्मद बंगश ने फेरी बोट का इस्तेमाल लंबी दूरी के लिए शुरू किया। केवल उन महीनों को छोड़ जब नदी में पानी कम होता, बाकी महीनों में फर्रुखाबाद से कलकत्ता तक व्यापार होता था। यही कारण है कि हुसैनपुर विदेशी माल का प्रमुख बाजार बन गया। लॉर्ड आकलद के दिल्ली प्रस्थान के लिए फर्रुखाबाद आगमन पर डीएम कैम्पबेल ने रामगंगा व गंगा पर बोट ब्रिज का निर्माण कराया था। बाद में पेंटिलून ब्रिज का निर्माण कराया जाने लगा। इस प्रकार शमशाबाद में नील की खेती व कलकत्ता से विदेशी सामान का आदान प्रदान होने लगा। यही वजह है कि फतेहगढ़ का हुसैनपुर एक बहुत बड़ा महत्वपूर्ण बाजार बन गया। पीतल उद्योग। धातु की चादर से बनी हस्तकलाकृतियों व बर्तनों का इतिहास 2000 से 3000 ईसा पूर्व पुराना है। खासकर पीतल की चादर से बर्तन व कलाकृतियां बनाने की शुरुआत रुस्तम खान ने सन सोलह सौ उनतीस में मुरादाबाद की स्थापना करने के बाद की थी। जहां जहां मुस्लिम आबादी थी वहां वहां इसका काम फैलता गया। लखनऊ, बनारस, आगरा व फर्रुखाबाद तक इसका फैलाव होता गया। फर्रुखाबाद की आर्थिक स्थिति में पीतल उद्योग का महत्वपूर्ण स्थान रहा है। यहाँ बनी पराते, जंगालें, ईत्र बनाने में काम आने वाले तांबे के ढेक आदि बर्तनों की ग्रामीण क्षेत्रों व कन्नौज ईत्र इंडस्ट्री में बहुत डिमांड थी। लेकिन स्टील के बर्तनों व एल्यूमिनियम के मार्केट में आगमन से डिमांड में कमी हो गई। नतीजा पीतल के बर्तनों का धंधा धीरे धीरे कम होने लगा। अठारह सौ इक्यानवे में ब्रिटिश सेंसस के अनुसार कुल ब्रासवेयर कारीगर 421 थे। आज लगभग 5000 ब्रास कारीगर बेगारी की कगार पर है। उचित ट्रांसपोर्ट व्यवस्था के अभाव में फर्रुखाबाद के पीतल उद्योग का काफी बड़ा हिस्सा मुरादाबाद शिफ्ट हो चुका है।
बीड़ी उद्योग। गुरसहायगंज पहले फर्रुखाबाद का ही हिस्सा था। कायमगंज के तंबाकू उत्पाद की खपत गुरसहायगंज में होती थी। गुरसहायगंज में बीड़ी लघु उद्योग वहां की अर्थव्यवस्था की रीढ़ बनी, जो आज भी वैसे ही चमक रहा है। यह उद्योग आसपास गांव के हजारों लोगों को रोजगार मुहैया करा रहा है। यही नहीं, तंबाकू उत्पाद बीड़ी उद्योग से जुड़ा होने के कारण कृषि आधारित लघु उद्योग इस क्षेत्र की मुख्य विशेषता है। यह एक ऐसा कार्य क्षेत्र है जिसने घर बैठे औरतों को रोजगार प्रदान किया कर उन्हें ताकत प्रदान की है। बंगश की आर्थिक नीति और आज की आर्थिक नीति में क्या अंतर समझ में आया? कमेंट कर जरूर लिखें।